शिव की क्रोधागनी का विग्रह रूप कहे जाने वाले कालभेरव का अवतरन मार्कशीर्ष कृष्ण पक्ष की अश्टनी को हुआ। इनकी पूजा से घर में निकारत्मक उर्जा, जादूर टोने, भूत प्रेत आदी का भय नहीं रहता। कालभेरो के प्राकट्य की निम्न कथा सकंध पुरान के काशी खंट के 31 अध्याय में है। कथा के अनुसार एक बार देवताओं ने ब्रह्मा और विश्णुजी से बारी-बारी से पूछा कि जगत में सबसे श्रेष्ट कौन है तो स्वाभाविकी उन्होंने अपने को श्रेष्ट बताया। देवताओं ने वेदशास्त्रों से पूछा तो उत्तर आया कि जिनके भीतर चराचर जगत, भूत, भविश्य और वर्तमान समाया हुआ है। अनादी अन्नत और अविनाशी तो भगवान रूद्र ही है। वेद शास्त्रों से शिव के बारे में ये सब सुनकर ब्रह्मा ने अपने पाच्वे मुख से शिव के बारे में भला बुरा कहा। इससे वेद दुखी हुए। इसी समय एक दिव्यज्योती के रूप में भगवान रूद्र प्रकट हुए। ब्रह्मा ने कहा कि हे रूद् तुम मेरे ही सिर से पैदा हुए हो। अधिक रुदन करने के कारण मैंने ही तुम्हारा नाम रूद्र रखा है अतह तुम मेरी सेवा में आ जाओ। ब्रम्हा के इस आचरन पर शिव को भयानक ट्रोधाया और उन्होंने भेरो को उत्पन करके कहा कि तुम ब्रम्हा पर शासन क करो। उन दिव्य शक्ती संपन भेरो ने अपने बाय हाथ की सबसे छोटी अन्वुली के नाखून से शिव के प्रती अपमान जनक शब्द कहने वाले ब्रम्हा के पाँचवे सर को ही कार दिया। शिव के कहने पर भेरो काशी प्रस्थान किये जहां ब्रहमा हत्या से मुक् किया। आज भी ये काशी के कोत्वाल के रूप में पूजे जाते हैं। इनका दर्शन किये वगर विश्वनात का दर्शन अधूरा रहता है।